हमारी पार्टी की तरफ से बड़े विस्तार से कह दिए गए कि राहुल गांधी जी की भाषण के क्या है, उनकी व्याख्यान क्या है, और इसके साथ OBC का जरा सा भी ताल्लुकात नहीं है। और ये OBC का ठेकेदार ना मोदी बने ना smriti ईरानी बने, क्योंकि OBC के नाम करते हुए ये लोग और कुछ नहीं, सिर्फ सियासत करना चाहते हैं। OBC लोगों को भड़काने की कोशिश कर रहे हैं। हिंदुस्तान के OBC को इतने आसानी से गुमराह नहीं किया जा सकता। जो हो गया सो भूल जाओ मोदी जी और ईरानी जी। अभी तुम्हारे सारे गुब्बारा गुब्बारा से गैस निकल चुके हैं, तो इसमें और कोई अहमियत नहीं बची हुई है। राहुल गांधी जी से भागते हुए मोदी जी आज smriti ईरानी को तैनात तैनात कर रही है। वो अगर ना कही कहेगी तो उनकी नौकरी भी चली जाएगी बेचारी की, तो इसलिए उनको कहना ही पड़ेगी। फिर भी वो खुद जानती है, बखूबी जानती है कि राहुल गांधी जी की जो बात, इसमें तो चोरी छुपी कोई बात नहीं। तो 2019 में बात किए गए, उसके साथ कोई ताल्लुकात नहीं। असली मुद्दा से आओ, बेरोजगार क्यों, रोजमर्रा चीजों की बेताशा दाम में इजाफा क्यों, किसानों के हालात बदतर होते जा रहे हैं क्यों, हमारे हिंदुस्तान में आम लोगों की तकलीफें इतना ज्यादा हो रहे क्यों, और सारे बैंकों को लूटते हुए इतने सारे लोग क्यों भागने का मौका मिलते हैं। ये सारे चर्चा में smriti ईरानी जी और मोदी जी आप हिंदुस्तान के लोगों को आमना सामना करें। मैं और एक प्रपोजल दे रहा हूं। मोदी जी आपको 8-9 साल हो गए हैं, राहुल जी के खिलाफ बहुत सारे बात कह चुके हैं। अगर हिम्मत है तो मीडिया वालों के सामने बैठ के मीडिया वालों को कह दे, जो जो मर्जी पूछते रहना, मैं मोदी विश्व गुरु है, जवाब देने के लिए तैयार है। एक बार कह दे, क्योंकि हिंदुस्तान के आम लोगों को भी यह सुनना चाहिए। ना आप सदन के अंदर कुछ बोलते, ना बाहर कुछ बोलते, किसी को द्वारा आप बोलते रहते हैं, और जब मंच पर भाषण देते हो सारे गलत बयान पेश करते हो, लोगों को भड़काने के सारे प्रयास कर रहे हो। मीडिया वालों के सामने बैठने की हिम्मत क्यों नहीं होते मोदी जी? आपको मैं पूछना चाहते हैं, आप इतने बड़े प्राइम मिनिस्टर विश्व गुरु बनते जा रहे हैं, हिंदुस्तान के मीडिया वालों को सामना करने में आपको दिक्कत क्यों? आप डरते क्यों? अब डरे हुए आदमी, इसलिए हर चीज में डर आपको दिखने को मिलता है।